Hello everyone, good evening, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे। हम Himachal Pradesh public service commission के द्वारा कंडक्ट करवाए जाने वाले लेक्चर एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर आपने अपना प्रिपरेशन करना स्टार्ट नहीं किया है तो आप अपना प्रिपरेशन करना आज से ही स्टार्ट कर दें, क्योंकि विद इन वन या टू मंथ्स के अंदर आपका लेक्चर का एग्जाम हो जाएगा। और आप Himachal Pradesh public service commission की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के अपना सब्जेक्ट वाइज सिलेबस चेक कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने साइट पर अपलोड कर दिया है। आपको बायोलॉजी का सिलेबस भी बता दिया है कि आपको पेपर टू में कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे। तो आप आज ही Himachal Pradesh public service commission की साइट पर विजिट करके वो सिलेबस ज़रूर चेक कर लें। और हम भी डिटेल में सिलेबस को डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम सिलेबस का ही डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम GENERAL HINDI के कुछ एमसीक्यूज़ करेंगे जो आपके PGT exam के लिए हेल्पफुल होंगे, और ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के Kvs और एनवीएस में भी पूछे गए हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। Question number one is the, इनमें से अर्थ के अनेकार्थ शब्द क्या है? अर्थ के आपको अनेकार्थ शब्द बताने हैं। ऑप्शंस are, पहला जो ऑप्शन है वो है सत्य, जल, धर्म। नेक्स्ट ऑप्शन इज द कारण मतलब धन। नेक्स्ट ऑप्शन इज द अनुपयोगी, दीन, उद्देश्य। And next next option is the सूर्य, प्रिय या सहयोगी। And the correct answer is the option number B. Then next question is the Mahatma में कौन सा समास है? ऑप्शंस आर अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास या बहुव्रीहि समास। And the correct answer is the option number C, कर्मधारय समास। महात्मा में कर्मधारय समास है। Then next question is the Girish में कौन सा संधि है? ऑप्शंस आर अयादि संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि या वृद्धि संधि। And the correct answer is the option number C, दीर्घ संधि। गिरीश में दीर्घ संधि है। Then next question is the तुम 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 लोगों यह वाक्य किस वचन से है? ऑप्शंस आर द्विवचन, एक वचन, बहुवचन या इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number C, यह वाक्य बहुवचन से है। Then next question is the निम्न निम्न निम्नतम में से अल्प प्राण वर्ण वर्ण कौन सा है? Options are, option number A is the थ, ड, ए, फ, ब, ए, आई या फिर क एंड ग। And the correct answer is the option number D, क एंड ग इज द क एंड ग जो है वो अल्प प्राण वर्ण है। Then next question is the जहाँ लोगों का मिलन हो कहलाता है। ऑप्शन आर ग्रामीण, संगम, सम्मेलन या इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number C, सम्मेलन। जहाँ लोगों का मिलन होता है उसको सम्मेलन कहा जाता है। Then next question is the कान कतरना मुहावरे का अर्थ बताइए। ऑप्शन आर बहुत चालाक होना, सोच विचार में पड़ना, बहुत आदर करना या फिर बहुत तेज दौड़ना। And the correct answer is the option number A, कान कतरना मतलब बहुत चालाक होना। Then next question is the दूध का दूध पानी का पानी लोकोक्ति का अर्थ बताइए। ऑप्शन आर कपटपूर्ण आचरण, सही निर्णय, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number B, सही निर्णय जो है वो दूध का दूध पानी का पानी लोकोक्ति का अर्थ है। Then next question is the question number nine, आत्मा का विपरीत विपरीतार्थक शब्द बताइए। ऑप्शन आर अनादर, अनात्मा, अमीर या फिर इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number B, अनात्मा। Then next question is the इनमें से कौन सी युग्म शब्द सही है? ऑप्शन आर तरंग, घोड़ा, उपकार, भलाई, अंश, हिस्सा, कुल, किनारा। And the correct answer is the option number B, उपकार, भलाई is the correct answer. Then next question is the इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ऑप्शन आर अदालत, टेम्पलेट, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number B, template. Then next question is the Shyam सोता है यह कौन सी क्रिया है? जो क्रिया वाला टॉपिक है वहाँ से एक क्वेश्चन आता है। सकर्मक और अकर्मक क्रिया से आपको एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आप ये वाला टॉपिक अच्छे से पढ़ लें। श्याम सोता है यह कौन सी क्रिया है? ऑप्शन आर सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number B, यह अकर्मक क्रिया है। Then next question is the स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? ऑप्शन आर व्यक्ति व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या फिर द्रव्यवाचक संज्ञा या जातिवाचक संज्ञा। And the correct answer is the option number B, भाववाचक संज्ञा स्त्रीत्व शब्द में है। Then next question is the श कौन सा व्यंजन है? ऑप्शन आर उष्म व्यंजन, स्पर्श संवाद, संयुक्त व्यंजन या अंतःस्थ व्यंजन। And the correct answer is the option number A, उष्म व्यंजन। Then next question is the त्र वर्ण कौन से वर्ण के योग से बना है? ऑप्शन आर य प्लस य प्लस अ, श प्लस र प्लस अ, क प्लस श प्लस अ या त प्लस र plus a. And the correct answer is the option number D, त प्लस र प्लस अ के वर्ण योग से त्र वर्ण बना है। Then next question is the त ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन आर मूर्धा, तालु, कंठ या फिर दंत। And the correct answer is the option number D, दंत। Then next question is the सर्वनाम शब्द से कौन सा शब्द बनाया गया है? ऑप्शन आर वह, कोई, तेरा या मैं। And the correct answer is the option number C, तेरा।
Then next question is the इनमें से कौन सा शब्द क्रिया से बना है? ऑप्शंस आर कमाऊ, बेरोजगारी, पतित या फिर चालू। And the correct answer is the option number B, बेरोजगारी शब्द क्रिया से बना है। Then next question is the गुणवाचक शब्द कौन सा है? ऑप्शंस आर पांचवा लड़का, दस हाथी, लाल फूल या फिर इनमें से कोई नहीं। And the correct answer is the option number C, लाल फूल जो है वो गुणवाचक शब्द है। Then last question is the वकील किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन आर अरबी, तुर्की, कार्यान्वयन या फिर फारसी। And the correct answer is the option number A, वकील शब्द अरबी भाषा का शब्द है। ये आज के GENERAL HINDI के ट्वेंटी क्वेश्चंस थे जो आपके हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्ट करवाए जाने वाले लेक्चरर एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। अगर आपने अभी तक अपना प्रिपरेशन करना स्टार्ट नहीं किया है तो आप आज से ही अपना प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के सिलेबस ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि सिलेबस में पेपर टू का जो टॉपिक्स हैं वो आपको मेंशन कर दिए गए हैं कि एग्जाम में कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी न्यू वीडियो की अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। Bye bye, take care.